So, Vivo लेके आने वाला है अपने नया स्मार्टफोन की लाइनप, the X60 series, जिसमें आपको मिलेगा Vivo X60, X60 Pro, और X60 Pro Plus. हमारे पास है the mid variant, the X60 Pro, and of course, Vivo जाना जाता है दोस, you know, good-looking phones के लिए, and lately camera department में भी, because they've done a really good job, and pictures काफी अच्छी निखर के आती हैं, अगर आपको याद हो कि Gimbal Stabilization भी हो लेका है थे, where your phone, you know, आपका जिए शॉर्ट है स्टेडी रहेगा, तो इस फोन के नबी काफी features हैं, इसकी हम quickly एक unboxing करने वाले हैं, क्योंकि phone market में जल्दी लाँच होने वाला है, और बथाते हैं कि, what the X60 Pro has to offer. और तो इसकी करते हैं quickly unboxing, इसकी unboxing बड़ी असान होने वाली है, क्योंकि मेरी टीम में already किसी ने इसको आधा खोल के रखा हुआ था, थैंक्स माइट, और राइट, तो यह राफ फोन, ब्रांडिंग काफी अच्छी है, और गिंबल स्टेबलाइजेशन के जो मैं बात कर रहा था, यह आपको मिलेगा, तो यह राफ इस आउसम, इस वाफ बाक्स लॉक्स लाइक, या अगर आपको रोड़ी पॉपस करना है, मेकप बॉक्स बनाना है, जेमेटरी बॉक्स बनाना है, प्रॉक्स बनाना है, यह राफ फोन इसको बाहर निकालते हैं, आल राइट, जे प्लाक है, यह ब्लु आपको ब्लू है, मुझे दोनों फिला रहे बट इस ब्लाक, एक और कलर है, ब्लू कलर में, तार जो लूख नास में इसको पावर अन करते हैं, So as you can see the branding says 5G So 5G phone है So जब भी 5G आएगा आपका फोन एता ही है रहे गया And this is what the design looks like Nicely cut आप देख सकते हैं पर The back is also pretty sturdy I'm sure they've used a coating over here Camera setup आप देख सकते हैं आपर तीन camera आपको मिल रहे हैं Right, एक है 48MP का एक और बाकी दो 13MP each And of course इसमें आपको मिलेगा Gimbal Stabilization 2.0 So fantastic, अगर जो moving shot है उनमें कोई जर्क नहीं आएगा So that's pretty good, in fact your pictures also So if you have a little bit of a hand So if you have a little bit of a hand, don't worry, you'll get a little bit of a stabilization So this is the heliphone, as you can see, I think design-wise pretty good But of course camera bump है, so cover होना बहुत जरूरी है जब तक ये power on होता है, तब तक हम बाकी की चीज़ें भी explore करते हैं box के अंदर स्क्राइम तुल इज़ेक्टर, nice काश ये कोई कूपोन, सुड़ेक्स कूपोन होते तो और इमेर आता पर नहीं है तिस जिस लिटरेचर, वारंटी, गारंटी, सो एक बार पढ़ लीजेगा राइग, चार्जिं केबल तर अवर आपकी केबल स्क्राइप्टर केबल स्क्राइब करते हैं और यह तर मामला चारजिं केबल अडप्टर से खतो होता है पर यहान नहीं होगा you are also getting these headphones so that's good क्योंकि headphone jack का है headphone jack का भी हम figure out करते है पड़ आपको headphone मिल रहा है right and of course फोड़े एक्स्ट्र एबट्स भी oh yes so figure out हो गया है मसला यह है कि आपको मिले गए हापर यह adapter type C to your 3.5 right so अब इसको यहां लगाएंगे जैसे आपको यादो आइफोन में होता है था अब तो कुछ भी नहीं है and you're gonna connect your headphones here ठीक है तो चलो कुछ तो मिल रहा है very good the phone is nice इसको power on करते है और इसके आपको चल्दी से और बसाते है कि बाकी क्या क्या है इस फोन के दर और राइट तो फोन को on करते हैं on screen fingerprint sensor के साथ इसके लाब पिन है pattern है in fact facial recognition भी है so job को पसंद आए उसके तरह अपने फोन को unlock कर सकते हैं फोन कर डिजाइन एक बार हम लोगों ने कवर लगा दिया बिकाज यह हिस्सा थोड़ा बहार आ रहा था बट रोटेक्शन ही दे रहा है it's not still you know it's not flat right otherwise build quality is great the looks are amazing nicely curved firm कहीं कुछ आपको gap कुछ भी नजर नहीं आगा it's very sturdy good to hold as well right अगर हम डिस्प्ले की बात करें तो आपको मिलता है 6.56 इंच कर डिस्प्ले 2376 by 1080p का resolution है अब देख सकते हैं और बात करें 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 तो it's 398 PPI company claims of course अभी खोला है हर सिच्वेशन में इसको test करके देखें की display कैसा perform करता है but right now indoor condition with these fluorescent lights on it looks fantastic icons everything colors सब बैतरीन लग रहा है nice काफी सारी pre-installed apps हैं जो की expected था so जो uninstall हो से के उनको कर दें right what's the problem and यह जो आप इंटरफेस एक रहे हैं this is android 11 और विवो ने अपना जोन का operating system है इसके उपर the fun touch OS 11.1 है साथ because it is very fun to touch yeah okay इसके अलावा अगर हम बात करें so dual sim है पर 5G जैसे आपने बाता है ता पर only one sim can can be used as 5G sim दूसरा वाला 4G so dual sim है बट दोनों 5G नहीं है के विल एक 5G है so यह एक छोटा सा catch है इसके लब अगर मैं बात करूँ हार्डवेर की तो इसको पावर करता है snapdragon processor the 870 it's quite capable processor अच्छा processor है और जैसे देशने 12 GB की RAM है इसमें और यह 3 GB की virtual RAM इसके बारे में बात ने बताएंगे आपको snapdragon 870 like I said and 256 GB की आपको यह storage मिलेगी which is plenty plenty बहुत है जब तक आप consume करेंगे तब तक आपका वक्त आजागा एक upgraded version खरीदने का so worry not camera की बात करें once again 48 megapixel का primary camera मिल रहा है और दो 13 megapixel camera sony IMX 598 sensor का इसमाल का किया गया है इसमें and yes 4K recording भी है तो आप वो भी इसमाल कर सकते हैं and you can double the frame rates as well इसके लावा सामनी की तरफ आपको मिलेगा 32 megapixel का camera right so camera quality I am expecting I have high hopes especially अगर आपको gimbal stabilization भी मिल रहा है एक रूमर है की आपने पड़ा होगा हाल फिलाल में की pixel shift technology का भी स्ते में इसमाल किया गया होगा जो की DSLR camera में जीज़ होती है basically make sure that you know अगर short अगर संब्रियों बताएं तो color reproduction में थोड़ा सा help हो जाती है but I don't know I'll have to use it whether the technology has been used or not because we officially launch अभी एक दिन पेले इसका वीडियो बना रहे है but yeah जैसी पता चलेगा description में हम details with price आपको बता देंगे बाकी क्या बचा है बाकी बचा है बाकी बची है battery of course with big display and all these performance and jargon जिनकी वेना बात की है बैटरी भी काफी important है बैटरी आपको मिलेगी 4200 mAh की like I said 33 watt का fast charging भी है so that's good 4200 pengapixel camera I think should easily last you the day अगर आप game खेल रहे है ऐसे gaming के लिए Adreno अगर GPU के बात करो तो Adreno 650 है so just you know just letting you know so देखेंगे otherwise right now first impression looks stunning looks beautiful एक जड़ा मैं camera में फोटो किशन के देखो अपनी ज़ा एक तो मैं हर चीज को मुझे अगरी करना पड़ेगा because I can't disagree you know मैं अपनी एक फोटो कीच रहा हूँ यह लिए किए अगरी यार all right थोड़ा बहुत कस्टमाज़ी होगा so this is me आप देख सकते है बिल्कुल you know pink of my health wearing red shirt all right so selfie camera तो काफी interesting लग रहा है बाकी you know throughout the week we'll be clicking some pictures sort of use करेंगे video stabilization में कैसा है picture quality कैसी आरिये across different lighting conditions so we'll do that but for now यह यह वीवो एक 60 pro looks promising कीमत आपको description बता दी जाएगी यसी launch होगा but I'm expecting above 40 that's just my guess final confirmation आपको बता देंगे but just to sum it up 6.56 अपको display मिल रहा है Qualcomm 870 processor है 12GB gram है 256GB storage है 4200 mAh की battery है right so that's it जल्दी आपके पास लॉटेंगे review के साथ with the X60 pro from Vivo जल्दी आपके लॉटेंगे